हाय एवरीवन, कैसे आप लोग? तो अभी देखो एग्जाम का माहौल रहता है और इस तरह के कोर्स को आप आखिरी टाइम पे ही देखते हो जब वन मंथ टू मंथ्स बचा होता है, ठीक है। तो मेरी पूरी कोशिश होगी कि भी जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं आपको बहुत जल्दी में बट बहुत एफिशिएंटली समझा दिया जाए, ठीक है। टॉपिक वाइज चलेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि भी आप परेशान रहते हो कि कौन सा फॉर्मूला याद करें नहीं करें, कहाँ से लिखें, वो सब कुछ आपको इधर मिलेगा, ठीक है। तो अभी जैसे मैं इस टॉपिक का जैसे अभी motion on straight line से स्टार्ट कर रहे हैं, हर एक चैप्टर का आपको fast revision, fast track revision मिल जाएगा। हर एक वो कॉन्सेप्ट जो आपके एग्जाम में मिलेगा वो इधर दिखेगा, ठीक है। आखिरी में आपको एक प्रॉब्लम का सेट मिल जाएगा जो ऑब्वियसली पी वाई क्यू जैसा होगा, पी वाई क्यू होगा, वो कर लेना है, काम हो जाएगा, ठीक है। लास्ट में इस पूरे बोर्ड पे, पूरे स्क्रीन पे मैं वो सारे फॉर्मूले आपके सामने लिख दूंगा जिसको याद रखना है, ठीक है। और इस तरह से स्ट्रक्चर्ड कि भाई आपको कोई परेशान होने वाली बात नहीं होगी, ठीक है। तो चलिए motion on straight line, ठीक है, motion on straight line से शुरू करते हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कई तरह के ब्रांचेज आपको देखते हैं, ये भी है, वो भी है, वो भी है। आपको बेसिक्स पे फोकस करना है और वो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स दिमाग में रखने हैं जो अभी मैं आपको समझा रहा हूँ। फिर फाइनली फॉर्मूला आएगा, ठीक है। तो देखो motion on straight line में कहानी पोजीशन से शुरू होती है जी, ठीक है। कहानी जो है पोजीशन से शुरू होगी और पोजीशन बदलेगा तो डिस्प्लेसमेंट होगा। Rate of change of displacement लिखेंगे तो वो वेलोसिटी हो जाएगी, और अगर वेलोसिटी बदल रहा है तो एक्सेलरेशन होगा। बहुत सिंपल सी कहानी, ठीक है। तो देखो जब हम motion on straight line लिखते हैं, ठीक है, तो दो तरीके की चीजें आती हैं। तो पोजीशन से ही सब कुछ रिलेटेड है, क्या? डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, सब कहीं ना कहीं पोजीशन से रिलेट हो जाएगा कि अगर पोजीशन चेंज हो रहा है तो वेलोसिटी होगी, अगर पोजीशन चेंज हो रहा है तो डिस्प्लेसमेंट होगा, और डिस्प्लेसमेंट है तो डेफिनेटली वेलोसिटी होगी। और इसका एक स्पेशल का एक, अगर वेलोसिटी बदल रहा है तो एक्सेलरेशन होगा। तो कहानी इसके अराउंड चल रही होगी, कहानी इसके अराउंड चल रही होगी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बातें आपको यहाँ तक समझ आ चुकी कि करना क्या है। अब मैं यहाँ से कहानी प्रारंभ कर देता हूँ जिसको आपको दिमाग में रखना है। आप घबराइए नहीं, आखिरी में मैं वो सारे फॉर्मूले यहाँ पे लिख दूंगा, ठीक है। तो जब आप मोशन की बात करते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग वन डी मतलब स्ट्रेट लाइन की बात कर रहे हैं। तो इसमें क्या आएगा, सबसे पहला पढ़ेंगे आप यूनिफॉर्म, ठीक है, यूनिफॉर्म मोशन। दूसरा क्या होगा, नॉन यूनिफॉर्म। दूसरा क्या होगा, नॉन यूनिफॉर्म। नॉन यूनिफॉर्म में आप जाएंगे तो दो तरह का एक्सेलरेशन मिलेगा, एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन, एक वेरिएबल एक्सेलरेशन, ठीक है। एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन, एक वेरिएबल एक्सेलरेशन। ये बिल्कुल सीधा बनेगा सर, ये भी स्ट्रेट बनेगा। यहां पे कैलकुलस का इस्तेमाल होगा, यहां पे कैलकुलस का इस्तेमाल होगा, ठीक है। क्वेश्चन कहां से मिलते हैं? यहां से एक पूरे तौर पे यहां से मिलने के चांसेस है, यहां से मिलने के चांसेस है, यहां, यहां से मिलने के चांसेस है। इन सबको कवर कौन कर रहा होता बहुत अच्छी तरह से, that is graph, जो दोनों में कॉमन होगा, ठीक है। तो एक एक पॉइंट मैं समझाता जा रहा हूं, आप समझते जाएंगे, ठीक है। और आखिरी में मैं फॉर्मूला लिख दूंगा, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो देखो, जब यूनिफॉर्म Motion की बात करेंगे तो कोई पंगा ही नहीं है। यूनिफॉर्म Motion को आप ऐसा दिखा सकते हो, देखो साथ में मैं ग्राफ की भी बात करता जाऊंगा। यूनिफॉर्म Motion की अगर बात करें और अगर हम पोजीशन की बात करते हैं, यहाँ पे मैं पोजीशन लिख दे रहा हूँ कि like this is the position axis, इसको हमने एक्स लिख दिया which is position. अब कई दफा बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर एक्स तो इधर होता है, इधर काय को दे दिए हो। अरे भैया एक्स पोजीशन को दिखा रहा है, we have two different arms, हम अब हमारी मर्जी हम क्या रखना चाहते हैं, है ना। तो एक्स बेसिकली पोजीशन बता रहे हैं, this is the time, ठीक है। तो अगर हम यूनिफॉर्म Motion की बात करते हैं, अगर हम यूनिफॉर्म Motion की बात करते हैं, मतलब यूनिफॉर्म रेट से पोजीशन बदलनी चाहिए, यूनिफॉर्म रेट से पोजीशन बदलनी चाहिए, तो हमने ये दिखाना है सर, ठीक है। अगर हम ऐसा दिखाते हैं तो बॉडी रेस्ट पे होता है, देखो एक्स मतलब बॉडी रेस्ट पे होता है, तो ऐसा दिखाना है, ठीक है। अब आपको ग्राफ में कुछ कॉमन चीजें याद रखनी है, जो एक, एक अलग सा कोर्स आपको दिख जाएगा, बेसिक मैथमेटिक्स की पूरी कहानी वहां पे दी हुई है अगर आपको देखना है तो, लेकिन मैं यहाँ पे सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट समझा दे रहा हूँ। तो अगर आप देखोगे तो अगर हमने थीटा लिख दिया तो जो स्लोप देख रहे हैं आप, तो टेन थीटा जो होगा वो rate of change of this quantity with respect to this quantity बताता है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे पोजीशन और टाइम है, तो यहाँ पे टेन थीटा जो बताएगा तुम्हें, ठीक है, ये वेलोसिटी बता देगा। और अगर हम यूनिफॉर्म Motion की बात करें तो वेलोसिटी तो कांस्टेंट रहनी चाहिए, और वो है, वेलोसिटी कांस्टेंट रहनी चाहिए और वो है, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो सबसे पहली चीज, जैसे यूनिफॉर्म Motion की बात करें तो ए जीरो होता है, ए जीरो हो जाता है, हम ऐसा लिख सकते हैं सर, तो ये वेलोसिटी हो गई जो कि कांस्टेंट रहनी है, तो कोई पंगा ही नहीं है सर। अब अगर हम डिस्प्लेसमेंट की बात करें, ठीक है, अगर हम डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो सीधे सीधे आपको ये याद रखना है, final position minus initial position, final position minus initial position. अब displacement is a vector quantity है ना, तो अगर डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी है तो आप इसको ऐसा लिख सकते हो, x final minus x initial. Concept wise क्या होता है, अगर कॉन्सेप्ट वाइज देखें तो ये क्या होता है सर, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, आप याद रखते हो इसको, shortest distance between initial and final position. यहां तक बातें समझ आ रही, कहीं से कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो यहां पे जब आप डिस्प्लेसमेंट लिखोगे तो सिंपली ये v into T हो जाएगा, सिंपली क्या हो जाएगा ये v into T. तो मुझे लगता नहीं कि किसी भी बच्चे को कोई डाउट होना चाहिए। तो as far as the uniform motion is concern, कहानी बहुत स्मूथ है कि भाई डिस्प्लेसमेंट को वेलोसिटी इंटू टाइम लिख देंगे, काम खत्म, ठीक है। तो ये वेलोसिटी की बात कर ली, कैसे लिखा क्या लिखा यहाँ तक समझ आ गया, ठीक है। स्ट्रेट लाइन की बात करें इसलिए डिस्टेंस में कहीं से कोई पंगा आएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे वेलोसिटी बदल नहीं रही, तो जो डिस्प्लेसमेंट है वही डिस्टेंस है। अगर वेलोसिटी नहीं बदल रही है मतलब आप एक ही डायरेक्शन में चल रहे हो, ठीक है, और स्ट्रेट लाइन पे चल रहे हो, तो जो डिस्टेंस है वही डिस्प्लेसमेंट है। इतनी सी कहानी याद रखनी है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग नॉन यूनिफॉर्म मोशन में, ठीक है। यहाँ तक बातें समझ आ गई आपको। सिंपल ये याद रखना है कि हाँ जी, final position minus initial position is the displacement, और डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम करोगे तो वही वेलोसिटी होगी, ठीक है। अब देखो नॉन यूनिफॉर्म पे अब यहां से समझना शुरू करना है, एक एक करके मैं सारे ग्राफ सारी चीजें समझा दूंगा, ठीक है। तो अब देखो सर, अगर हम नॉन यूनिफॉर्म की बात करते हैं, ठीक है, तो नॉन यूनिफॉर्म मोशन में हम सबसे पहले देखेंगे कि हमारी जो वेलोसिटी है वो बदल रही है, ठीक है, हमारी वेलोसिटी जो है वो बदल रही है। तो अब यहां से देखना शुरू करो, तो हम सबसे पहले कांस्टेंट एक्सेलरेशन की बात कर ले रहे हैं। तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाला अगर पार्ट देखोगे आप, तो सबसे पहले ए क्या होता है, ए क्या होता है, rate of change of velocity with respect to time. A क्या होता है, rate of change of velocity with respect to time, मतलब change in velocity upon time taken is the acceleration, ठीक है। तो अगर इसका यूनिट लिखेंगे तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ करने की जरूरत होती नहीं, V final minus V initial upon time taken कर लेते हो जी। V final minus V initial upon time taken कर देते तो आपको एक्सेलरेशन मिल जाता है। मतलब अगर वेलोसिटी बदल रही है तो एक्सेलरेशन होगा, और अगर ये कांस्टेंट तो हम इसको नॉन यूनिफॉर्म मोशन के उस पैटर्न पे ले जाएंगे जहां पे एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है। सिंपल सी कहानी है। अब देखिए सर, अब यहां पे मैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ खींच देता हूं। देखना, अगर हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ खींचते हैं तो हम पाएंगे कि भाई वेलोसिटी बदल रही है। अगर ऐसा होता तो हम इसको यूनिफॉर्म मोशन कहते, अगर स्ट्रेट लाइन लिखते तो यूनिफॉर्म मोशन, क्योंकि वेलोसिटी कांस्टेंट रह जाता टाइम के साथ। Velocity is changing with the time but with constant rate. तो देखो हमें ये लिखना पड़ेगा, अगर हम वीटी ग्राफ की करते हैं बात तो ये होगा, ये लिखते तो ये यूनिफॉर्म मोशन का होता है, तो हमें यहां से कोई लेना देना है नहीं, तो हमने ऐसा लिखा दिया। अब अगर आप देखोगे तो ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ हुआ और इसके नीचे का एरिया जो हो जाएगा यही डिस्प्लेसमेंट कहलाएगा। तो whenever we have VT graph, whenever we have VT graph, तो आप देखिएगा इसका जो एरिया होगा यही डिस्प्लेसमेंट बताएगा।
जो एरिया होगा वही डिस्प्लेसमेंट बताएगा, एरिया अंडर द लाइन। तो देखो पॉजिटिव वेलोसिटी है तो ऐसा हो गया, अगर मान लो नेगेटिव वेलोसिटी होता सर, कि मान लो ऐसा होता, ठीक है, तो यहाँ तक तो पॉजिटिव वेलोसिटी, ये वाला नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट हो जाता, तो ये पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट और यहाँ पे क्या लिखते हैं हम, नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट, बट वो भी इस एरिया के बराबर। लेकिन अगर हम डिस्टेंस की बात करें तो ऊपर भी पॉजिटिव और नीचे भी पॉजिटिव, तो यहाँ तक बातें समझ आ रही है। तो देखो अगर हम इतना सा देखें तो यहाँ से यहाँ तक एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाला है, यहाँ से यहाँ तक अगेन एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाला है मोशन, ठीक है ना, मतलब यूनिफॉर्म मोशन नहीं कहेंगे, नॉन यूनिफॉर्म कहेंगे, बट विथ कांस्टेंट एक्सेलरेशन। तो विथ कांस्टेंट एक्सेलरेशन बोला तो ये कहानी बन गई भाई। अब देखो यहाँ पे टेन थीटा जो स्लोप होगा वो एक्सेलरेशन बताएगा, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे टेन थीटा क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन बताएगा। अगर हमारे पास वीटी ग्राफ है तो ये एक्सेलरेशन बता देगा। तो यहाँ तक मेरे ख्याल से बातें समझ आ रही है। तो अब आपको इसमें क्या याद रखना है कि whenever we have constant acceleration, जब भी हमारे पास कांस्टेंट एक्सेलरेशन का मामला बनता है तो हमें क्या पढ़ना है, s equals to U T plus half A T square, v equals to u plus A T and v square equals to u square plus two A S. ये अब यहाँ पे मैं चीज़ें समझाना शुरू करता हूँ, एक एक करके मैं समझा दूंगा, बट यहाँ तक बातें समझ आ रही है सर। कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो ये कहानी बनेगी। दीज आर थ्री इक्वेशंस जो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। What is S? S is the, always ख्याल रखिएगा, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। V फाइनल वेलोसिटी है, it is the final velocity, U initial velocity, ठीक है, A acceleration and T time, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक बार ढंग से समझा देता हूँ कि हो क्या रहा है, कैसे क्या चीजें चल रही हैं, ठीक है, तो आपको सब कुछ समझ आ जाएगा, है ना। तो अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, non uniform motion but with constant acceleration, non uniform motion but with constant acceleration, ठीक है। अब देखो these are the three equations जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, है ना, लेकिन कब यूज कर सकते, one dimensional motion, one D में यूज कर सकते जब ए कांस्टेंट होगा, ए जब कांस्टेंट होगा तब आप इसका उपयोग कर सकते हो। अब मैं एक सिंपल से एग्जांपल से शुरू करता हूं ताकि आपको सब कुछ समझ आए, यहीं से ग्राफ, ये वो, distance, displacement क्या होता है, सब कुछ देख लेंगे आप, ठीक है। अब अगर मान लो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि u is 100 i cap metre per second, acceleration is minus twenty i cap metre per second square, ठीक है। ये दो इंफॉर्मेशन दे दिया, अब क्या कहेंगे, मोशन कैसा है? अगर ये दो इंफॉर्मेशन दे दिया तो आप क्या कहेंगे, मोशन कैसा है? तो आप कहोगे मोशन जो है वन डायमेंशनल है, क्योंकि दोनों आई कैप है।
कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, यस, क्योंकि ये 20 ऑलवेज कांस्टेंट रहेगा। अब देखो ये इक्वेशंस बिल्कुल वैलिड है, लेकिन डिस्टेंस में जाके कोई कंफ्यूजन ना आ जाए तो मैं इसको ग्राफ के तरीके से समझाना शुरू करता हूं, ठीक है। तो अगर मैं ग्राफ खींचूं तो इससे आइडिया भी हो जाए कैसे लिखते हैं चीजें, है ना। तो देखो ये तो आपको ध्यान में है ही है, इसको मैं हटाता हूं, ठीक है। बट ये तीनों इक्वेशंस बिल्कुल जहन में होनी चाहिए आपके, तो मुझे लगता नहीं कि कोई दिक्कत होगी सर। अब देखो अगर मैं ग्राफ खींचूं, ये थोड़ा हल्का सा चल रहा है लेकिन मेरे ख्याल से दिख रहा होगा आपको। अब देखो सर वीटी ग्राफ खींचते हैं, तरीका क्या होता है, टाइम एक्सिस पे बिल्कुल सबसे पहले देखिए जीरो पे क्या है, तो टी जीरो पे हमारे पास हंड्रेड है, टी जीरो पे हमारे पास हंड्रेड है, तो मैंने हंड्रेड दिखा दिया जी, ये हंड्रेड, टी जीरो पे हमारे पास हंड्रेड है, लिखा दिया। अब क्या हो रहा है, तो वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है, because ये देखो एक सिंपल ग्राफ से मैं सारी चीजें आपको समझा दूंगा, what is distance, displacement, sum, average, वो सब कुछ पता लग जाएगा आपको। तो देखो अगर ये हंड्रेड इनिशियल वेलोसिटी है, ठीक है, और हमारा एक्सेलरेशन माइनस है, तो मतलब माइनस है, स्लोप नेगेटिव होना चाहिए। वीटी ग्राफ में स्लोप ऑलवेज क्या बताएगा आपको, एक्सेलरेशन। वीटी ग्राफ में स्लोप ऑलवेज क्या बताएगा सर आपको, एक्सेलरेशन। तो अगर यहां से देखेंगे आप तो हमारा जो लाइन जाना चाहिए वो कुछ इस तरह से जाना चाहिए। क्यों जाना चाहिए, स्लोप नेगेटिव होगा और स्लोप जो है वो एक्सेलरेशन बताएगा क्योंकि वीटी ग्राफ है, ठीक है। तो ये ऐसा जाना चाहिए। तो ग्राफ खींचते समय पहला पॉइंट कि टी जीरो पे वी कितना था और वी जीरो किस टाइम पे हो जाएगा, टी जीरो पे वी कितना था और वी कितने टाइम पे जीरो हो जाएगा, वो पूरा सब कुछ तैयार करके दे देगा आपको। तो आप क्लियरली देखोगे कि भाई स्लोप जो चाहिए वो फाइव चाहिए, अगर हम लोग देखें, सॉरी स्लोप जो चाहिए वो ट्वेंटी चाहिए और नेगेटिव में चाहिए। तो अगर ये हंड्रेड है, देखना ध्यान से समझना, तो अगर मैं इसको फाइव लिखूंगा तभी ये स्लोप ट्वेंटी हो पाएगा। देखो ना यार कि भाई ये, ये अगर हमें टेन थीटा का मैग्नीट्यूड, टेन थीटा का मैग्नीट्यूड ट्वेंटी चाहिए, तो भाई ये तो हंड्रेड है ही, तो hundred upon this unknown must be equal to twenty, तो टाइम कितना हो गया, फाइव हो गया। मतलब ये पक्के तौर पे फाइव चाहिए। ये लिखते ही ग्राफ का पैटर्न समझ आ जाएगा तुम्हें। अब तुम देखोगे फिफ्थ सेकंड पे बॉडी रेस्ट पे आया, लेकिन उसके बाद क्या, एक्सेलरेशन उसी डायरेक्शन में कांस्टेंट था, तो उसके बाद क्या होगा, स्टिल वही एक्सेलरेशन रहेगा, बट वो अब वेलोसिटी को बढ़ाने लग जाएगा नेगेटिव साइड में। इसलिए सिर्फ माइनस साइन देख करके रिटार्डेशन रिटार्डेशन मत बोलिएगा, हमें समझना होता है कि हो क्या रहा है। <coughs> सॉरी, तो अब देखोगे कि जीरो टू फाइव के लिए that a was playing the role of retardation, ए जो है वो रिटार्डेशन का रोल प्ले कर रहा था, लेकिन 5 के बाद वो एक्सेलरेशन मतलब पॉजिटिव वेलोसिटी को बढ़ा रहा है नेगेटिव साइड में। समझ आ रही है बात? तो देखो आपने ऐसा खींच दिया सर। अब आप देखो कि अगर 0 टू 5 तक जाए, अगर 0 टू 5 तक जाए तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर होना चाहिए, लेकिन 5 से जैसे आगे बढ़ेंगे तो डिस्टेंस अलग और डिस्प्लेसमेंट अलग हो जाएगा। तो देखो आप ऐसा खींच सकते हो सर। अब इसमें से देखो एरिया लिख दीजिए सर, एरिया लिख देंगे तो क्या हो जाएगा, एरिया लिखने से डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। तो अगर मैंने एक स्पेशल केस दे दिया आपको कि भाई आपको दे दिया टाइम इक्वल्स टू आपको 10 सेकेंड्स, तो देखो मजा आ गया काम का। 10 सेकेंड्स देने से ये 5 तो ये भी 5 देना पड़ेगा। मजे की बात क्या है, ये वाला एरिया कितना आएगा, one upon two into base into height, तो one upon two five into hundred, ठीक है, ये कितना आ जाएगा 50 इंटू फाइव टू फिफ्टी। लिख सकते क्या? ये कैसे 250 लिख दिया, बात समझ आ रही है कि भाई half into base into height, height 100 दिया हुआ था सर, तो यहां से अगर आपने देखा तो ये 50 इंटू फाइव तो 250, तो एग्जैक्टली ये भी उतना ही आएगा क्योंकि ये भी 5 है और ये देखो स्लोप यहां पे भी उतना ही रहना चाहिए, तो ये माइनस हंड्रेड पे जाएंगे तो ये देखो ये कितना आ जाएगा माइनस टू फिफ्टी मीटर। तो as far as that displacement is concern, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा सर, डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा zero plus two, two fifty और माइनस टू फिफ्टी, जीरो आ गया। डिस्प्लेसमेंट कितना आ गया जीरो। लेकिन अगर कोई यहां पे डिस्टेंस पूछ लेता, अगर कोई डिस्टेंस पूछ लेता तो हम डिस्टेंस को क्या लिख देते, दिस प्लस दिस, वो नेगेटिव में हो नहीं सकता, तो हमें क्या लिखना पड़ेगा 500 मीटर। समझ आई बात क्या, समझ आई बात कैसे लिख रहे पता चल रहा है। तो जब भी हमारे पास वन डायमेंशनल मोशन हो और कांस्टेंट एक्सेलरेशन हो, हम इन तीन इक्वेशंस का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन सबसे खतरा यहां पे है, this is always displacement. S क्या है, ऑलवेज डिस्प्लेसमेंट है। देखो यहां पे हमने ग्राफ से निकाला, अगर मैं डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करता तो क्या लिखता, S equals to U T, मतलब 100 इंटू टी, टी का वैल्यू कितना है 10 plus half into A which is minus twenty into T square, time हमने 10 दिखा है तो 100 हो जाएगा। अब आप देखो सर 1000 माइनस यहाँ पे 10 इंटू थाउजेंड जीरो आ गया। तो this formula is always valid for displacement, ये याद रखना है, ये ऑलवेज डिस्प्लेसमेंट के लिए वैलिड होगा। लेकिन अगर हमें डिस्टेंस चाहिए, अगर हमें डिस्टेंस चाहिए तो हमें ग्राफ खींचना चाहिए, क्योंकि यहां पे देखो तो ये तब जब हमारा जो दोनों ऑपोजिट साइन का है तो दोनों अलग हो सकता है। दोनों अगर मान लो कि भाई 5 से ज्यादा किसी भी टाइम पे पूछेगा तो डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों अलग आएगा, लेकिन 5 से पहले में कोई परेशानी नहीं थी। तो ठीक है, यहां तक मेरे ख्याल से बातें समझ आ रही है कि ये कैसे इस्तेमाल होगा, ये आप समझ गए, ठीक है। तो मुझे लगता नहीं कि यहां तक कोई भी डाउट होना चाहिए किसी भी बच्चे को, ठीक है जी। अगला पॉइंट, तो देखो यहीं से आप देखते हैं, इसका मतलब ये हो गया, ऐसा अगर डिस्प्लेसमेंट है, कहीं पे ऐसा सवाल आता है कि अगर किसी एक पार्टिकल को एच हाइट से प्रोजेक्ट किया अपवर्ड डायरेक्शन में यू से, जमीन पे आने में कितना वक्त लगेगा उसको। वो मान लो बॉडी जाता है और जा करके वापस जमीन पे गिरता है, बॉडी जाता है और जा करके जमीन पे गिरता है, एस इस प्रोसेस में टाइम कितना लग जाएगा। तो इस प्रोसेस में टाइम कितना लग जाएगा, अब तुम सोचोगे भाई ये निकालूँगा फिर ये निकालूँगा, अरे भाई हमारे पास ये फॉर्मूला है ना, जी डाउनवर्ड लग रहा है, ठीक है, वन डायमेंशनल मोशन है विद कांस्टेंट एक्सेलरेशन, तो हम इसका उपयोग कर सकते हैं ना। बट ध्यान रखिएगा एस इज ऑलवेज डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन क्या होता है, from initial to final, from initial to final. तो इनिशियल टू फाइनल पे जाना है, तो ये इनिशियल है और ये फाइनल हुआ, तो डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन ये हो गया। अब देखो अपवर्ड को हमने पॉजिटिव लिया तो डाउनवर्ड को नेगेटिव लेना पड़ेगा, तो initial velocity how much sir, इसको मैं you not लिख देता हूं, सो you is you not. अगर हम एक्सेलरेशन की बात करें तो माइनस जी, अगर हमने अपवर्ड पॉजिटिव लिया तो ये नेगेटिव होगा, और डिस्प्लेसमेंट की अगर बात करते हैं तो इनिशियल टू फाइनल मतलब डाउनवर्ड होगा, तो देखो डिस्प्लेसमेंट के लिए अगर हम लिखेंगे तो एस इज माइनस एच। अगर आप ये यूज कर रहे हो तो डायरेक्टली वो फॉर्मूला यूज करो which is minus h equals to u naught t minus half g t square, you will get the time taken. बिना इस लफड़े में गए कि पहले मैं ये निकालूं फिर ये निकालूं। क्यों लिखा हमने? क्योंकि ये वन डायमेंशनल मोशन था विथ कांस्टेंट एक्सेलरेशन था, तो बिल्कुल ये लिख सकते हैं। वन डायमेंशनल मोशन था विथ कांस्टेंट एक्सेलरेशन था, तो हम ये बिल्कुल लिख सकते हैं, इसमें कोई भी डाउट नहीं है, ठीक है। तो देखो u naught t minus half g t square, done. तो मुझे लगता नहीं कि कहीं किसी भी बच्चे को यहाँ तक कोई डाउट होगा, तो मेरे ख्याल से ये समझ आ गया। तो जब भी हमारे पास कांस्टेंट एक्सेलरेशन का खेल होता तो ऐसा लिख सकते हैं। और ख्याल रखिएगा अगर हमारे पास कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो एवरेज वेलोसिटी, अगर कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो वन डायमेंशनल मोशन में एवरेज वेलोसिटी को u plus v by two लिख सकते हैं, not always. ये सिर्फ तब जब हमारे पास कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो हम ऐसा लिख सकते हैं। अदरवाइज, अदरवाइज एवरेज वेलोसिटी का बेसिक डेफिनेशन क्या होता है, total displacement, total displacement upon time taken, total displacement upon time taken. Otherwise देखेंगे तो क्या होता है, total displacement upon time taken. मुझे लगता नहीं कि कोई भी दिक्कत होनी चाहिए। तो यहां तक मेरे ख्याल से बातें <coughs> समझ आ गई। तो देखो ये Fast Track Course है कॉन्सेप्ट को रिवाइज कराने का, इसके साथ ही आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग का दिख जाएगा जिसमें मैं पीवाईक्यू सॉल्व करा रहा हूँ प्रॉब्लम वाइज, ठीक है। तो कोई दिक्कत होगी नहीं सर आपको। तो मुझे लगता नहीं कि यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत है कि अगर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, <coughs> सॉरी वन डायमेंशनल मोशन है, तो क्या-क्या चीजें हम कैसे लिख सकते हैं। ग्रेट, अब आ जाइए वेरिएबल एक्सेलरेशन, ठीक है। अब आ जाइए वेरिएबल एक्सेलरेशन।
जब हमारा ए जो है कांस्टेंट ना होते हुए वेरिएबल हो जाए तो क्या होगा? कैलकुलस भैया का उपयोग करिए। आपके पास पोजीशन दिया होगा कि suppose position is the function of time, ठीक है, तो आप इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को dx by dt लिखो, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को dx by dt लिखो, एक्सेलरेशन को dv by dt लिख दो, ठीक है। रेट ऑफ चेंज ऑफ, ये इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है, ये इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी और ये इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, तो बस इतना सा लिखना है आपको। बट ए के लिए ख्याल रखिएगा सर, ए को हम v dv by dx भी लिख सकते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट। इसमें से आप देखेंगे JEE Main में भी नीट में भी कई दफा क्वेश्चन पूछे गए होंगे, पूछे गए हैं सिर्फ इस पे। कैसे लिखा आपको पता है कि ए कैन बी रिटन, अच्छा अच्छा dv by ऐसा लिख सकते हैं, and this is nothing but the velocity, ये लिख लिया जी। अब देखो dv by dx यहां तक समझिए v तो ये आ जाएगा, तो ये जरूर याद रखिएगा, इसके इस पे बेस्ड ग्राफ से क्वेश्चन कई बार jee ने और नीट ने पूछ लिया है, मैं मेन की बात कर रहा हूं, है ना। तो यहां तक मेरे ख्याल से बातें समझ आ रही है, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो जब भी हमारे पास वेरिएबल एक्सेलरेशन के साथ वन डायमेंशनल मोशन हो, we have calculus to help. Calculus आपकी मदद करेगा कि मे बी कि ऐसा लिखा हो यार position of the particle along x axis given by three t cube minus two t square plus five t, ऐसा लिखा, three t cube minus two t square plus five t, कुछ ऐसा लिख दिया है। तो अगर <coughs> सॉरी कुछ ऐसा लिखा हुआ है तो बड़े आराम से अगर वेलोसिटी चाहिए तो सीधा डिफ्रेंशिएट करो, एक्सेलरेशन चाहिए फिर से डिफ्रेंशिएट करो, ठीक है। तो ये लिख लेना है हमें, ठीक है। तो मुझे लगता नहीं कि कोई दिक्कत होनी चाहिए। अगर जब भी हमारे पास वेरिएबल एक्सेलरेशन का मामला होगा तो हमें ये चीज़ें करनी है, ठीक है। अब वादे के मुताबिक मैं इस स्क्रीन पे ही आ, सभी ये जो बोर्ड है जितने भी फॉर्मूले हैं जो तुम्हें याद रखना चाहिए वो मैं लिख देता हूं, ठीक है। और वो इस तरह से कि माइंड में वो सेटल हो जाए, ठीक है। फिर इसी चैप्टर के कॉरस्पॉन्डिंग आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग वाला लेक्चर भी दिख जाएगा, ठीक है सर। तो अब देखो, अगर मोशन की बात करते हैं वो भी वन डायमेंशन, ये की है, ये हार्ट है, ठीक है। अब यहां पे अब देखोगे सबसे पहली चीज कि भाई, तो अगर यूनिफॉर्म मोशन की बात करते हैं, देखो अगर हम यूनिफॉर्म मोशन की बात करते हैं तो क्या-क्या पॉइंट्स होंगे सर? ए जीरो, ठीक है, जो डिस्प्लेसमेंट होगा उसको मैं एक्स से लिख रहा हूं, उसको हम v into T लिख सकते हैं, उसको हम v into T लिख सकते हैं। अगर हम ग्राफ की बात करें तो x जो है, जो डिस्प्लेसमेंट है वो स्ट्रेट पे चेंज हो रहा होगा, ऐसा हो जाए, ठीक है, या फिर ऐसा हो जाए, ठीक है, ये यूनिफॉर्म मोशन दर्शाएगा, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, बस ये दो चीजें याद रखनी है, इसमें कोई पंगा नहीं होगा, ठीक है। दूसरा जैसे आएंगे नॉन यूनिफॉर्म motion, ठीक है। तो नॉन यूनिफॉर्म motion में पहला जो आएगा सर वो, वो है आपका कांस्टेंट एक्सेलरेशन, ठीक है। जब कांस्टेंट एक्सेलरेशन की बात आएगी तो हमारे पास ग्राफ कुछ ऐसा जाएगा, ठीक है, वीटी ग्राफ। अगर हम वीटी ग्राफ देखेंगे तो ऐसा जाएगा सर, और अगर हम डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ देखेंगे, ठीक है, तो वो कुछ ऐसा जाएगा अगर हम डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ देखें, ठीक है। अब मैं समझाता हूं अगर कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो क्या-क्या हो सकता है। ये ग्राफ लिख दिया सर, स्लोप ही हमारे को एक्सेलरेशन बताएगा, यहाँ पे, यहाँ पे स्लोप हमें वेलोसिटी बताएगा। तो देखो स्लोप इंक्रीज हो रहा है, मतलब यहाँ पे भी ए कांस्टेंट जैसा है, ए है और वो कांस्टेंट इसलिए ऐसा बना। अब देखो अगर कांस्टेंट एक्सेलरेशन तो you have s equals to U T plus half A T square, s is always displacement, v equals to u plus A T and v square equals to U square plus two A S. ये याद रखना है सर, है ना। एनथ सेकेंड में अगर डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो हमें कुछ नहीं करना है, एनथ सेकेंड में बस S N minus S N minus one, nth second में N, N minus one second में बस सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है, A by two, two N minus one बस, ठीक है। हाँ, you by two plus, यहाँ तो बात U plus A by two, two N minus one. तो ये कैसे लिख रहे हैं समझ आ रहा है, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, बस ये याद रखना है सर अगर कांस्टेंट एक्सेलरेशन में है तो एस इज ऑलवेज डिस्प्लेसमेंट, ख्याल रखना है एस ऑलवेज डिस्प्लेसमेंट है। वीटी ग्राफ में एरिया हमें डिस्प्लेसमेंट बताया था, बताएगा, स्लोप हमें एक्सेलरेशन बताएगा। इतनी सी चीज ख्याल में रखनी है आपको, ठीक है। जैसे हम लोग नॉन यूनिफॉर्म में जाएँ, सॉरी नॉन यूनिफॉर्म के दूसरे पार्ट पे जाएँगे जहाँ पे ए वेरिएबल है। अगर ए वेरिएबल है तो हम v को dx by D T लिख देंगे, a को dv by D T लिख देंगे, a को हम v dv by dx भी लिख सकते हैं, ठीक है, या फिर a को हम डबल डिफरेंशिएशन ऑफ पोजीशन भी लिख सकते हैं। यहां तक बातें समझ आ रही है। तो वन डायमेंशनल motion जो है स्ट्रेट लाइन में, उसके लिए इतने से कॉन्सेप्ट है। वन डायमेंशनल motion जो है इतने से कॉन्सेप्ट के साथ है। अब अगर हम JEE Main की बात करते हैं, अब अगर हम JEE Main की बात कर रहे हैं बेटा, तो JEE Main में इतने से कॉन्सेप्ट से ये सारा क्वेश्चन बना हुआ है। अब आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन भी दिख जाएगा, पीवाईक्यू सीरीज दिख जाएगा जो इसके कॉन-, इसी के साथ आपको दिख जाएगा। तो जिसमें जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी तक पूछे गए वो मैं सॉल्व कराऊँगा। फॉर्मूले के नाम पे इतनी चीजें ख्याल में रखनी है, ठीक है। तो ये jee के हिसाब से, JEE Main के हिसाब से इतना सा था। एडवांस के लिए अलग से सीरीज है जो रिवीजन के लिए है, ठीक है।